नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शिखा ठाकुर। हमारे खास प्रोग्राम Kya Kehte Hai Narendra Modi में आज आपको सुनवाएंगे pm modi का वो ऐतिहासिक भाषण जो उन्होंने 22 फरवरी 2018 को मेघालय के फुलवारी में दिया। अपने भाषण में प्रधानमंत्री ने कहा कि आज देश प्रगति कर रहा है, सारी दुनिया में भारत का डंका बज रहा है, अमेरिका में भारत की वाहवाही हो रही है और इसका कारण modi नहीं, देश के 125 करोड़ नागरिक हैं।
भाइयों बहनों, हो सकता है आप में से कुछ लोगों को इनके प्रति प्रेम हो, लेकिन एक बार जरा बदलकर देखो तो सही कि दूसरा कैसा है। और अगर आपको लगे आपके इन्होंने 50 साल बर्बाद किए हैं, 50 साल बर्बाद किए हैं, हमें अवसर दोगे तो हमारे अंदर एक जुनून होगा, हमारे मन में कुछ काम करने का इरादा होगा, और 5 साल के बाद आपको ठीक न लगे तो हमको निकाल देना। लेकिन एक बार बदल कर देखो तो सही। आज मेघालय की जनता को अच्छी सरकार क्या होती है, सबका साथ सबका विकास, इसकी राजनीति क्या होती है, यहां के नौजवानों के भविष्य को बदलने के लिए ऐसी कौन सी योजनाएं बनाएं ताकि हमारे नौजवानों को अपना गांव छोड़ करके बाहर न जाना पड़े, ऐसी योजनाएं कैसे बनाएं। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, इस देश को भी पहले आशंका थी कि भाई ये भारतीय जनता पार्टी वाले दिल्ली में आकर के क्या करेंगे, इनको अनुभव तो है नहीं। ऐसा ही सुनते थे पहले, आप सुनते थे कि नहीं सुनते थे? ऐसा ही सुनते थे ना। लेकिन 2014 में हमको बिठाया। आप मुझे बताइए, आज देश प्रगति कर रहा है कि नहीं कर रहा है? प्रगति कर रहा है कि नहीं कर रहा है? सारी दुनिया में भारत का डंका बज रहा है कि नहीं बज रहा है? बज रहा है कि नहीं बज रहा है? अमेरिका में भी भारत की वाहवाही हो रही कि नहीं हो रही है? इंग्लैंड में भारत की वाहवाही हो रही है।
फ्रांस में हो रही है, जर्मनी में हो रही है। क्या कारण है, क्यों हो रही है भाई? क्या कारण, क्या कारण है, क्या कारण है, क्या कारण है, क्या कारण है? अरे modi कारण नहीं है, ये कारण आप लोग हैं, देश के 125 करोड़ नागरिक। क्योंकि आपने दिल्ली में 30 साल के बाद एक पूर्ण बहुमत वाली सरकार बनाई, आपने एक पूर्ण बहुमत वाली सरकार बनाई और उसके कारण और सरकार एक के बाद एक कदम उठा पाई। उसी का परिणाम है कि आज देश में, दुनिया में हिंदुस्तान का जय जयकार हो रहा है। भाइयों बहनों, मेघालय में भी एक बार परिवर्तन करके देखो, एक बार मेघालय में भारतीय जनता पार्टी की मजबूत स्थिर सरकार बना करके देखो और एक बार मेघालय में बीजेपी की सरकार बन जाएगी। मैं आपको वादा करने आया हूं कि मेघालय की बीजेपी की सरकार यहां की जनता जनार्दन को पल पल का हिसाब देगी, पाई पाई का हिसाब देगी। क्या कभी ये कांग्रेस वालों ने आकर के अपने काम का हिसाब दिया है क्या? किसी सवाल का जवाब दिया है क्या? आपकी समस्याओं का समाधान किया है क्या? आपको किए गए वादों को पूरा किया है क्या? इस चुनाव में भी आकर के क्या वो अपने कामों का कोई हिसाब दे रहे हैं क्या? यहां चुनाव में भी आकर के गाली modi को दे रहे हैं। अरे चुनाव में आप 50-50 साल से यहां बैठे हुए हो, जरा मेघालय की जनता को हिसाब तो दो, क्या आपने इतने सालों में क्या किया? भाइयों बहनों, यहां पर कहीं पर भी जाओ, रास्ता क्या होता है, पक्की सड़क क्या होती है, तार रोड क्या होता है, क्या मेघालय के अंदरूनी गांवों में लोगों ने देखा है क्या? है क्या? गांव में कहीं रोड है क्या? जरा जोरों से बताओ, सड़क का क्या हाल है यहां? सड़क का हाल क्या है? ऐसा लग रहा है जैसे खेत में चल रहे हैं। अरे सड़क पर खेती करनी हो तो खेती कर पाओ, यह हाल करके रखा है कि नहीं रखा है? दिल्ली सरकार पैसे देती है, गांव से सड़क जोड़ने के लिए सरकार दिल्ली से भेजती है। यहां पर अगर 100 रुपये का खर्चा होता है तो 80 रुपया दिल्ली से आता है। अगर 1000 रुपये का खर्चा होता है तो 800 रुपया दिल्ली से आता है। 1 लाख रुपए का खर्चा होता है तो 80,000 रुपया दिल्ली से आता है। 1 करोड़ रुपए का खर्चा होता है तो 80 लाख रुपया दिल्ली से आता है। आप मुझे बताइए भाइयों बहनों, ऐसा क्या कारण है कि दिल्ली से इतने रुपए आते हैं लेकिन सड़क कहीं नजर नहीं आती है? तो ये रुपये गए कहां? ये कहां गए रुपये? आपको कभी हिसाब दिया? ये चुनाव में ही 27 तारीख को आपने हिसाब मांगना है उनसे, और हमेशा के लिए उनको सजा करके देखिए। जो नई सरकार आएगी वो इतने उत्साह के साथ काम करेगी, इन सारी समस्याओं का समाधान वो करके देगी, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। आप मुझे बताइए भाइयों बहनों, अगर मेघालय में बीजेपी की सरकार हो, दिल्ली में बीजेपी की सरकार हो, नॉर्थ ईस्ट की भलाई करने का दिल्ली सरकार का सपना हो, अगर आपके मेघालय को एक इंजन से चलाएंगे तो तेज चलेगा कि डबल इंजन से चलाएंगे तो तेज चलेगा? मेघालय को डबल इंजन चाहिए कि नहीं चाहिए? चाहिए कि नहीं चाहिए? तो एक इंजन मेघालय का और दूसरा इंजन दिल्ली का। अगर दो इंजन लग गए तो 50 साल में जो काम नहीं हुआ है वो 5 साल में पूरा करने का काम ये दोनों सरकार मिलकर के करेंगे। भाई बहनों, पिछले 4 साल में मेघालय को सड़क बनाने के लिए प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत करीब करीब 500 करोड़ रुपया दिया गया।
470 करोड़। गांवों में 1100 किलोमीटर की सड़कें बननी थी, इतने पैसे दिए, लेकिन ये सरकार ऐसी है कि आधा काम भी पूरा नहीं कर पाई और पता नहीं सड़कें कहां गई, पैसे कहां गई, क्या हुआ पता ही नहीं चल रहा है। पहले तो दिल्ली में ऐसी सरकार थी कि जो कभी हिसाब ही नहीं मांगती थी। तुम भी अच्छे हम भी अच्छे, तुम भी भले हम भी भला, तेरा भी हो मेरा भी हो, यही कारोबार चलता था, कोई हिसाब नहीं मांगता था। हम जब से आए हैं तो जो खर्च किया है उसका हिसाब मांग रहे हैं। हमारा डोनर मंत्रालय के लोग हर महीना नॉर्थ ईस्ट के किसी न किसी राज्य में जाकर के बैठते हैं और हम कहते हैं जो काम किया है पहले उसका हिसाब दो, जो काम किया है वो हमें दिखाओ, हम देखने जाएंगे और उसके बाद पैसे ले जाओ। अब वो हिम्मत ही नहीं करते पैसे मांगने की, क्योंकि काम करे तो दिखाए ना। ये हालत करके रखिए। भाइयों बहनों, आपके भोलेपन का इन लोगों ने इतना दुरुपयोग किया है, आपकी ईमानदारी का इन लोगों ने इतना दुरुपयोग किया है कि आपको ये मुसीबत की जिंदगी जीने के लिए मजबूर किया है। और इसलिए मैं आज आपसे आग्रह करने आया हूं, भाइयों बहनों, हम लोगों ने आकर के पिछली बार मैं आया था, 260 किलोमीटर की शिलोंग थुरा रोड, 2 नेशनल हाईवे, 1000 करोड़ रुपया, और आने वाले 3-4 वर्ष में 10,000 करोड़ रुपया आपके सड़क के पीछे हम खर्च कर रहे हैं। भाइयों बहनों, 50 साल में 10,000 करोड़ कभी सुना नहीं होगा, इतना काम हमारे आने वाले दिनों में करना चाहते हैं। अगर नॉर्थ ईस्ट को, मेघालय को कनेक्टिविटी मिल जाए, रेल कनेक्टिविटी मिल जाए, रोड कनेक्टिविटी मिल जाए, एयर कनेक्टिविटी मिल जाए, तो यहां के लोगों में ताकत है, यहां की धरती में ताकत है, मेघालय स्वर्ग बन सकता है मेरे भाइयों बहनों। इसलिए मैं आपको कहता हूं, भाइयों बहनों, शिलोंग एयरपोर्ट करीब 180 करोड़ रुपया खर्च करने की हमारी योजना है और उसके कारण सामान्य से सामान्य व्यक्ति भी, इन दिनों हमने एक उड़ान योजना बनाई है जिसका सबसे ज्यादा लाभ नॉर्थ ईस्ट को होने वाला है। और इतनी टिकट सस्ती कर दी है कि हवाई चप्पल पहनने वाला भी हवाई जहाज में जा सकता है। कभी बीमारी की अवस्था हो, हवाई जहाज में जाना हो, गरीब आदमी भी उसमें जा पाए, ऐसे कम खर्चे से हम आने वाले दिनों में उड़ान योजना के तहत नॉर्थ ईस्ट के छोटे छोटे इलाकों को, एक राज्य को दूसरे राज्य को जोड़ने के लिए हम बहुत बड़ी मात्रा में काम कर रहे हैं। और उसका लाभ जो शिलोंग का एयरपोर्ट हम बना रहे हैं, वो एयरपोर्ट पे बोइंग 737, एयरबस 320, 320 ये वहां लैंड कर पाए। 180 करोड़ रुपए के खर्चे से ये नया शिलोंग का एयरपोर्ट, बड़ा एयरपोर्ट, आप कल्पना कर सकते हैं। उसके बाद यहां पर औद्योगिक विकास की संभावना बढ़ेगी, टूरिज्म की संभावना बढ़ेगी, सामान्य मानव के लिए रोजगार की संभावना बढ़ेगी। और उस काम को बल देने के लिए उसी तरह से हमने शिलोंग से सिलचर, इम्फाल, दीमापुर, आइजवाल, अगरतला, तेजपुर, इन सारे क्षेत्रों में उड़ान योजना के तहत कनेक्टिविटी की दिशा में एक बहुत बड़ा काम हमने हाथ पर लिया है। और वो कि आने वाले दिनों में प्राइवेट पार्टी आएगी, जुड़ेगी और वो काम बनता जाएगा।